हेलो, मैं हूं अमृता और आज मैं एक साइकोलॉजिकल मिस्ट्री मूवी लेके आई हूँ जिसका नाम है एनिमी। काफी कंफ्यूजिंग मूवी है, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिए। मूवी में लीड रोल में है Jake Gyllenhaal as Adam and Anthony. Movie शुरू होती है तब हम एग्जॉटिक अंडरग्राउंड क्लब में देखते हैं। ये क्लब काफी एक्सक्लूसिव था और गिने चुने लोगों को ही इस क्लब की चाबी मिलती थी, जहाँ पर एक औरत कुछ लोगों को ललचा रही थी। उसके आसपास काफी सारे लोग थे और तभी हम Jake Gyllenhaal के कैरेक्टर को देखते हैं। तभी वो औरत एक बड़े से स्पाइडर को लाती है और अपने पैर से वो कुचल रही थी। इसके बाद हम Adam Bell को देखते हैं जो कि एक हिस्ट्री प्रोफेसर रहता है। अगर इसकी जिंदगी के बारे में बात करें तो ये काफी निराशाजनक जिंदगी बिता रहा था। इसका अपार्टमेंट भी बहुत ही सिंपल सा था, लेकिन उसकी काफी खूबसूरत गर्लफ्रेंड होती है जिसका नाम था Mary. अब एक रात वो Mary के साथ था और एक मूवी देखते ही देखते सो जाता है। उठने के बाद वो Mary के साथ इंटीमेट होने के लिए जाता है, लेकिन Mary को अच्छा फील नहीं होता, इसीलिए वो वहां से निकल जाती है। Adam फिर सो जाता है और उसे उस मूवी का सपना आता है जिसमें एक एक्टर को वो देखता है जो बिल्कुल उसी की तरह दिख रहा था। वो नींद से उठकर मूवी देखने लगता है तो उसे सच में वैसा ही एक्टर दिखाई देता है। अब वो काफी पैनिक होने लगता है और इंटरनेट पे उस एक्टर के बारे में सर्च करता है तो उसका नाम Anthony Claire था और उसका प्रोफेशनल नाम डैनियल सेंट क्लेयर होता है। Adam को समझ नहीं आता कि कोई भी इंसान एग्जैक्टली उसकी तरह कैसे दिख सकता है। उस एक्टर ने और दो मूवी की होती है और अगले दिन वो दोनों मूवीज भी वो रेंट करके देख लेता है। तभी अपने घर पे वो कुछ ढूंढने लगता है और उसे खुद का फटा हुआ एक फोटो मिलता है जिसमें एक लड़की का हाथ था, लेकिन वो लड़की कौन थी ये पता नहीं था। अब Adam एंथनी को कांटेक्ट करने की कोशिश करता है। उसे उसके एड एजेंसी का एड्रेस मिलता है और वो उसके ऑफिस में चला जाता है। उसे वहाँ पे लोग एंथनी यानी वो एक्टर ही समझ बैठते हैं और एक कॉन्फिडेंशियल लेटर उसे देते हैं। अब उस लेटर में उसके घर का फोन नंबर रहता है तो वो घर पे कॉल करता है तो फोन एंथनी की पत्नी हेलेन उठाती है। हेलेन आवाज से समझ जाती है कि उसका हस्बैंड एंथनी बात कर रहा है, लेकिन Adam काफी डर जाता है और फोन काट देता है। तो यहाँ पे हम एक्चुअली में एंथनी को देखते हैं जो कि एक एक्टर था और उसकी पत्नी हेलेन प्रेग्नेंट होती है। यहाँ पे Adam वापस एंथनी के घर पे फोन लगाता है और फाइनली उसकी एंथनी के साथ बातचीत होती है और उसे सारी सच्चाई बता देता है। हेलेन एंड एंथनी दोनों को भी पता चल गया था कि एंथनी का कोई बहरूपिया है, लेकिन एंथनी जिस तरीके से साइड में जाके फोन पे बात कर रहा था, इससे हेलेन को उसके ऊपर शक होने लगता है और वो पूछती है कि क्या तुम वापस उस लड़की को कॉल कर रहे हो, क्या तुम मुझ पे वापस चीट कर रहे हो। ये सुनते ही एंथनी काफी गुस्सा होता है और वहाँ से झगड़ा करके चला जाता है। यानी इसी का मतलब था एंथनी अपनी शादी में फेथफुल नहीं था और इन दोनों के रिलेशन को लेके काफी प्रॉब्लम्स थी। अब यहाँ पे हेलेन काफी कंफ्यूज होने लगती है कि क्या उसके हस्बैंड के साथ कोई प्रॉब्लम चल रही है, इसीलिए वो Adam Bell नाम के हिस्ट्री प्रोफेसर को सर्च करती है और उसके यूनिवर्सिटी का एड्रेस मिलता है और वो वहाँ पे उसे देखने के लिए जाती है। तो इसी दरमियान Adam जब क्लास ले रहा होता है तो उसे एंथनी का कॉल आता है और वो उसे होटल में मिलने के लिए बुलाता है।
इसीलिए Adam अचानक से आए हुए इस कॉल से घबरा जाता है और बाहर फ्रेश एयर लेने के लिए जाता है और हेलेन उसे वहाँ पे देखती है। वो बगल के ही बेंच में उसके पास आके बैठती है, लेकिन Adam कभी हेलेन से मिला ही नहीं होता, इसीलिए वो हेलेन को पहचानता नहीं है। लेकिन हेलेन उसे देख के काफी पैनिक होती है। Adam उसे देखते हुए उसे पूछता है कि क्या आप ठीक हैं? तो वो हाँ कहती है। एक दो पलों के बाद Adam वहाँ से चला जाता है। जब वो सामने था तभी वो अपने पति को कॉल लगाने लगती है। जैसे ही Adam अंदर चला जाता है, एंथनी फोन उठाता है। अब एंथनी की आवाज सुनते ही ये और भी घबरा जाती है। वो घर आती है तो एंथनी तो घर में ही था पूरा वक्त। उसे देख के वो शॉक होती है और उसकी हालत बहुत ही खराब होने लगती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एंथनी को अपनी प्रेग्नेंट वाइफ की हालत का कुछ अंदाजा ही नहीं था। वो बस खुद के ही बारे में बात कर रहा था। अब जिम के बाद उसे ब्लूबेरी ये फ्रूट नहीं मिलता, इसीलिए वो अपने प्रेग्नेंट पत्नी पे ही गुस्सा होने लगता है और उसके साथ झगड़ा करने लगता है कि तुमने मेरे लिए ब्लूबेरी क्यों नहीं लाई। एंथनी ये जो एक्टर था वो काफी सेल्फ इन्वॉल्व और नार्सिसिस्ट था, खुद के बारे में ही सोचता था। अब उसी रात Adam को एक सपना गिरता है जिसमें वो एक औरत को देखता है जिसके सर के बजाय एक स्पाइडर होता है और तभी वो डर के उठता है। लेकिन हैरानी की बात ये होती है कि उसी समय एंथनी भी जग जाता है, यानी ये दोनों इंसान किसी न किसी कारण से एक दूसरे से कनेक्टेड थे। अब अगले दिन दोनों भी एक दूसरे को मिलते हैं एक होटल रूम में। यहाँ पे Adam डरा हुआ था तो एंथनी काफी धीट था। वो Adam से मिलता है और मानो वो Adam की जांच पड़ताल करने लगता है। Adam स्वभाव में काफी शांत और डरा हुआ इंसान था तो एंथनी उसके विपरीत था। दोनों भी अपने हाथ वगैरह चेक कर लेते हैं और एंथनी उसे पूछते हैं कि क्या तुम्हारे पेट पे भी एक घाव है। ये देखते ही Adam डर जाता है क्योंकि उसके पेट पे भी घाव था और Adam काफी डिस्टर्ब हो जाता है और जो एंथनी का कॉन्फिडेंशियल लेटर था वो उसे वापस दे देता है और वहां से भाग जाता है। लेकिन इसके बाद एंथनी Adam को स्टॉक करने लगता है और वो देखता है कि Adam की काफी खूबसूरत Mary नाम की गर्लफ्रेंड है। अब एंथनी को कैसे भी Mary के साथ नाइट स्पेंड करनी थी, तो यहाँ पे Adam अपने जैसा ही दूसरा इंसान सामने सामने देखने के कारण काफी डर गया था। वो अपने माँ से मिलता है और इसे सारा किस्सा बताता है। तो उसकी माँ उसे कहती है कि तुम्हारा कोई भी जुड़वा भाई नहीं है, तुम मेरे इकलौते संतान हो। आगे उसकी माँ कहती कि प्लीज तुम किसी आदमी के चक्कर में मत पड़ो, वैसे भी तुम्हें औरतों के साथ कमिटमेंट्स में इशू रहे हैं, अब तुम एक आदमी के चक्कर में मत पड़ना। उसे ब्लूबेरी ये फल खाने के लिए देती है तो Adam कहता है कि मुझे ब्लूबेरी पसंद ही नहीं है, आप मुझे क्यों दे रहे हो। तो उसकी माँ कहती है कि तुम्हें बचपन से ब्लूबेरीज पसंद है और ना मिलने पे तुम झगड़ा भी करते हो। आगे उसकी माँ उसे काफी प्यार से समझाती है कि देखो इन सब बेतुकी बातों में मत पड़ो, तुम्हारे पास अच्छा घर है, अच्छा जॉब है, तो प्लीज तुम अच्छे से रहो। तुम्हारा जो मूवी एक्टर बनने की जो फैंटेसी है ना, प्लीज उसे भुला दो। अब ये सुन के Adam हैरान हो जाता है कि मैं कब मूवी में एक्ट करने गया था। यानी दोस्तों इस पूरे कन्वर्सेशन से हमें एक हिंट तो मिलती है कि यहाँ पे दो इंसान अलग अलग नहीं है, लेकिन उनकी स्प्लिट पर्सनालिटी है। Adam जब अपने माँ से मिलने के बाद निकलता है तब वो शहर के ऊपर बहुत ही बड़ा एक स्पाइडर मॉन्स्टर मंडराते हुए देखता है और काफी डर जाता है। लेकिन उसी दौरान उसका सर मानो जोरों से चकरा जाता है। तो दूसरी जगह पे एंथनी के दिमाग में सिर्फ एक ही बात थी, Mary. अब अगले दिन में हम एंथनी को देखते हैं, वो काफी गुस्से में Adam से मिलने के लिए आता है और उसके ऊपर चीखने लगता है कि तुमने मेरी आइडेंटिटी लेके मेरे पत्नी के साथ रिलेशन बनाया है, उसके साथ काफी गलत किया है। अब ये सुनते ही Adam काफी घबरा जाता है और कहता है कि मुझे कुछ भी नहीं पता, मैंने ऐसे कुछ भी नहीं किया है। तो एंथनी कहता है कि नहीं, अब मेरे साथ तभी सही होगा जब मैं तुम्हारे गर्लफ्रेंड के साथ नाइट स्पेंड करूंगा। Adam ये सुनते ही उसको मना करता है, तो वो बार बार गुस्से में उसे जबरदस्ती से यही बात कहने लगता है। आखिरी में वो कहता है कि प्लीज मुझे बस एक वीकेंड Mary के साथ बिताना है, उसके बाद मैं तुम्हारी जिंदगी से हमेशा के लिए चला जाऊंगा। अब इस ब्लैकमेलिंग के कारण Adam तैयार हो जाता है कि ठीक है, इसके बाद तुम्हें मेरी जिंदगी से चले जाना होगा। तो उसी दौरान एंथनी Adam की तरह बनता है और Mary को मिलके उसे एक आलीशान होटल में लेके जाता है। तो Adam एंथनी के घर पे जाता है। यहाँ पे बिल्डिंग का गार्ड उसे देखता है और लिफ्ट में उसे कहता है कि उस दिन उस अडल्ट क्लब में बहुत ही मजा आया, अगर तुम्हें चाबी मिले तो मुझे वापस वहाँ पे ले चलो। Adam को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था क्योंकि क्लब में एंथनी जाता था, इसलिए वो चुप ही रहता है। बाद में वो एंथनी के अपार्टमेंट में जाता है जहाँ पे वो फाइनली उसे फोटो फ्रेम मिलती है जो मूवी के स्टार्टिंग में हमने देखी थी। वो लड़की और कोई नहीं हेलेन रहती है। थोड़ी देर के बाद हेलेन घर वापस आती है और Adam उसे पूछता है कि तुम इतने देर से कहाँ थी, तुम्हारी हालत ऐसी है, ज्यादा देर तक बाहर मत रहा करो। अब उसकी ये बातें सुनते ही हेलेन को भी पता चल जाता है कि ये एंथनी नहीं Adam है, लेकिन फिर भी वो कुछ नहीं कहती। तो दूसरी जगह पे एंथनी Mary के साथ में काफी इंटीमेट पल बिता रहा होता है, लेकिन अचानक से वो नोटिस करती है कि इसके हाथ पे वेडिंग रिंग का निशान है, जिसके कारण वो पैनिक होने लगती है कि अभी तक ये उसे धोखा दे रहा था, ये शादीशुदा है और उसने बताया नहीं। इसके कारण वो रोने लगती है और कहती है कि मुझे अभी के अभी घर छोड़ दो। अब एंथनी का स्वभाव जैसे गुस्सैल था, इस बात पे वो नाराज होता है और कार में जाते वक्त उन दोनों का काफी गंदा झगड़ा होने लगता है। तो यह भी दूसरी जगह पे डरते हुए Adam हेलेन के साइड में सोने के लिए आता है। वो काफी हिचकिचा रहा था, लेकिन हेलेन उसे संभालती है और उसे पूछती है कि तुम्हारा आज दिन कैसा था स्कूल में। ये बात Adam के मन को काफी छू जाती है और वो उसे अपने बाहों में भर के सो जाता है। तो दूसरी जगह पे एंथनी को मानो काफी गुस्सा आने लगता है और वो कार आउट ऑफ कंट्रोल होने के कारण उनका एक्सीडेंट हो जाता है, जिसमें Mary और एंथनी दोनों भी मारे जाते हैं। इसी समय दूसरी जगह पे Adam रोते हुए उठता है। हेलेन उसे रोता हुआ देखती है, उसके पास आती है और कहती है कि प्लीज मुझे छोड़ के मत जाओ, और दोनों भी एक दूसरे को अपने बाहों में लेते हैं, मानो दोनों का भी रिलेशन अभी अच्छा है। अब अगले दिन हम Adam को देखते हैं जो एंथनी के कपड़े में था, लेकिन उसके हाथ में वापस वो कॉन्फिडेंशियल लेटर मिलता है। उसे वो ओपन करता है तो उसी अंडरग्राउंड एग्जॉटिक क्लब की उसको चाबी मिलती है जो कि एंथनी की थी। अब दोस्तों यहाँ पे वो वापस कश्मकश में आता है कि वहाँ जाऊँ या नहीं जाऊँ, और फाइनली डिसाइड करता है कि उसे क्लब में जाना है। और वो हेलन को कहता है कि मैं अभी बाहर जाने वाला हूँ। वो जवाब नहीं देती, वो चुप रहती है। जब Adam बेडरूम में देखने जाता है तो हेलन एक बड़े से स्पाइडर मॉन्स्टर में बदल जाती है और वो स्पाइडर Adam से डरा हुआ था। लेकिन उस स्पाइडर को देखते हुए Adam हैरान नहीं होता, लेकिन वो सोचता है ये तो होना ही था। और मूवी इसी कंफ्यूजिंग एंडिंग के साथ खत्म हो जाती है। अब बात करते हैं कि एग्जैक्टली इस मूवी में क्या था। तो दोस्तों यहाँ पे एंथनी एंड Adam दोनों को भी एक साथ, इन दोनों के अलावा और किसी ने नहीं देखा था। तो यहाँ पे Adam ये असली इंसान था और एंथनी Adam के दिमाग की क्रिएट की हुई एक इमेज थी, यानी कि उसकी एक स्प्लिट पर्सनालिटी थी, क्योंकि दोनों भी इंसान इतने आइडेंटिकल नहीं हो सकते कि उनका स्कार भी सेम हो। असलियत में Adam और हेलन ये दोनों मैरिड कपल थे। इनकी शादी कुछ खास चल नहीं रही थी क्योंकि Adam को फियर ऑफ कमिटमेंट था। मूवी के स्टार्टिंग में जब वो हिस्ट्री लेक्चर दे रहा था तब उसके बोर्ड पे हम दो वर्ड्स देखते हैं, डिक्टेटरशिप और कंट्रोल। यही उसकी शादी दर्शाती है क्योंकि वो शादी को किसी जेल से कम नहीं समझता। उसे ऐसा लग रहा था कि शादी करने के बाद उसका एक फ्रीडम चला गया है, उसे शादी के इस सलाखों में बनना नहीं था। इसके अलावा Adam का एक्टर बनने का भी सपना था और वो अतीत में तीन मूवीज भी कर चुका था जो कि शायद फ्लॉप चली थी। उसके बाद उसने वो करियर छोड़ के वो हिस्ट्री प्रोफेसर बना था। लेकिन उसका जो ये सपना था एक्टर बनने का या फिर ये शादी उसे एक जेल की तरह दिख रही थी, उसके कारण ही एक स्प्लिट पर्सनालिटी उसके दिमाग में बन जाती है जो कि एंथनी थी। एंथनी Adam के एग्जैक्ट अपोजिट था। Adam को शादी से काफी डर लगता था। तो दूसरी जगह पे एंथनी हेलन को धोखा देने से भी नहीं कतराता। वो एग्जॉटिक अडल्ट क्लब में जाता है या फिर Mary के साथ वो अफेयर करने से जरा भी कतराता नहीं है। मूवी में कई बार स्पाइडर दिखाया गया है। दरअसल Adam को कमिटमेंट से डर लगता था और उसके दिमाग की ये जो कश्मकश थी यही स्पाइडर के द्वारा दिखाई गई है। सबसे बड़ा क्लू तो उसके माँ की बातें थी जिससे मूवी का सारा प्लॉट सामने आ जाता है। जब उसकी माँ उसे बताती है कि उसे ब्लूबेरीज पसंद है या फिर वो एक्टर बनने का सपना वापस ना देखे जो कि एंथनी एक्टर था, उसे Adam को रियलाइज होने लगता है कि एंथनी कोई और नहीं खुद ही है। इसीलिए उसका दिमाग काफी चकराने लगता है और उसके बाद वो शहर में बहुत ही बड़े स्पाइडर मॉन्स्टर को देखता है। वो स्पाइडर मॉन्स्टर और कोई नहीं है, वो उसके माँ का रिप्रेजेंटेशन है, मदर स्पाइडर। और इन्हीं सारी इच्छा और डिजायर के कारण शादी के बाद एंथनी नाम के पर्सनालिटी ने Adam के दिमाग में जन्म लिया था। लेकिन आगे जाते ही इन दोनों पर्सनालिटी में काफी कॉन्फ्लिक्ट्स होने लगे कि कौन पावर में रहेगा। इसीलिए एंथनी उसके ऊपर हावी होता है और Adam को लगता है कोई और इंसान है जो उसकी जगह लेना चाहता है। मूवी के आखिरी में एंथनी उसे कहता है कि मुझे Mary के साथ एक वीकेंड बिताने दो, इसके बाद मैं तुम्हारी जिंदगी से हमेशा के लिए चला जाऊंगा, यानी कि वो पर्सनालिटी चली जाएगी। और Adam तैयार होता है तो दूसरी जगह पे Adam एंथनी के घर जाता है। दरअसल वो उसी का घर होता है।
हेलेन को भी कॉलेज वाले दिन Adam के स्प्लिट पर्सनालिटी के बारे में पता लगता है। वो बेडरूम में उसे प्यार से पूछती है कि आज तुम्हारा दिन कैसा बीता स्कूल में। इसी प्यार के कारण एंथनी का अंत शुरू हो जाता है। लेकिन Adam दुखी होता है कि उसके दिमाग की जो एक पर्सनालिटी थी, जो फ्रीडम वो चाहता था, वो पर्सनालिटी अभी जाने वाली है। इसीलिए वो अचानक से नींद से उठ के रोने लगता है। हेलेन उसे वापस समझाने के लिए आती है और कहती है कि I want you to stay. और ये स्टेटमेंट सुनने के बाद मानो एंथनी का उसके दिमाग में एक्सीडेंट हो जाता है और वो मारा जाता है, यानी कि अब एंथनी की पर्सनालिटी चली गई थी। Adam शायद हमेशा के लिए अभी अपने पत्नी के साथ रह सकता था, लेकिन अगले दिन उसे वापस एग्जॉटिक क्लब की वो चाबी मिलती है, जिसके कारण मानो एंथनी वापस आ जाता है। लेकिन उसका दिमाग सोच में पड़ जाता है कि किस पर्सनालिटी को कंट्रोल देना चाहिए। और फाइनली Adam डिसाइड करता है कि एंथनी अब उसका ही हिस्सा बन चुका है, इसीलिए वो लेटर अपनाता है और उस एग्जॉटिक क्लब में वापस जाने का सोचता है। हेलेन आखिरी में स्पाइडर दिखाई गई है, यानी Adam का फियर ऑफ कमिटमेंट, यानी वो स्पाइडर। इसीलिए आखिरी में वो उसे फेस करता है और उसे समझ आता है कि वो चाहे या ना चाहे एंथनी को, यानी उस डिजायर को खुद से अलग नहीं रख सकता। इसीलिए उसके चेहरे पे एक सेटिस्फैक्शन रहता है, यानी वो एंथनी को अपनाता है। और मूवी यहीं पे खत्म होती है। मूवी के आखिरी में जो एंथनी का एक्सीडेंट दिखाया है, जिसमें एंथनी एंड मेरी मारी जाती है, वो उसके दिमाग का ही एक हिस्सा था। मूवी में जितनी बार भी मेरी का इंस्टेंस दिखाया है, वो सब कुछ उसके दिमाग का एक हिस्सा था। असल लाइफ में वो मेरी के साथ अभी नहीं था और मेरी शायद उसकी एक्स गर्लफ्रेंड रही होगी। तो ये था एक्सप्लेनेशन enemy इस मूवी का। अगर आपके कोई डाउट्स है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे पूछिए। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।